इधर साइड में आप लिख सकते हैं exercise 2.2 class 9th maths, ठीक है। ये NCERT वाली मैथ्स है, NCERT syllabus pattern, ठीक है। बच्चों बहुत ही प्यार से आपको पढ़ना है, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के पढ़ना है, टेंशन एकदम बिल्कुल भी नहीं लेना है। ये बताओ, मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बताया है अलजेब्रा वाला ना, बोलो हाँ बताया है ना, ठीक है। चलो तो बेटा पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, कह रहा है कि निम्नलिखित पर बहुपद पांच एक्स माइनस चार एक्स का स्क्वायर प्लस तीन के मान ज्ञात कीजिए। यानी इनका कहने का ये मतलब है बाबू कि जो बहुपद दिया गया है पांच एक्स माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन, इधर दिख रहा ना तुम्हें, सबको दिख रहा होगा। पहला क्या दिया गया है, बहुपद पांच एक्स माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन। निम्नलिखित पर, निम्नलिखित पर का मतलब ये है बाबू कि यक्स बराबर जीरो पर, यानी इसमें आप यक्स का मान जीरो पुट करो तब बताओ कि इस बहुपद का मान क्या आएगा। आप एक बार ट्राई करके देखो, फटाफट सभी ट्राई करके देखो। चलिए फटाफट ट्राई करके देखिए और फिर मुझे बताइए, कमेंट करिए, उनको बता दीजिए, चाहे कमेंट का रिप्लाई करें। आ गए नहीं? चलिए ठीक है, अच्छा आप करिए। हाँ तो चलिए भाई आप लोग आगे बढ़िए। ये लोग कुछ काम से आए थे और ये लोग गए हैं, ठीक है। आओ देखो बेटा ये इक्वेशन है ना, इसका हल हम इधर साइड में यहाँ पे कर रहे हैं, समझना। पहले ये इक्वेशन ऐसे लिख लोगे, जहां जहां पर यक्स है वहां वहां पर जीरो रखोगे। क्या रखोगे बेटा, यक्स की जगह पर आप जीरो पुट करोगे, ठीक है। तो चलो five into zero minus four, zero का स्क्वायर यक्स की स्क्वायर की जगह पर प्लस तीन। इसको हल करके आप लोग मुझे इसका मान बताओ। चलो फटाफट इसका मान बताओ, मैं आगे बताता हूँ आपको। कोशिश करो एक बार, जल्दी जल्दी से सभी ट्राई करो, फिर बताता हूँ। हम्म चल खत्म हो गई, वो लगाओ नया वाला। चलिए देखिए, ये एक्चुअली स्टार्टिंग में इन लोगों ने बहुत डिस्टर्ब कर रखा है मुझे। आप लोगों को मैं ट्राई करने का मौका तो दे रहा हूँ, क्योंकि उधर काम भी कर रहे हैं लोग, मुझे देखना पड़ता है। पाँच का जीरो में मल्टीपल होगा बेटा, जीरो हो जाएगा, माइनस फोर, जीरो का square zero plus three, four का जीरो में मल्टीपल करोगे बाबू तो ये जीरो माइनस जीरो प्लस तीन आएगा। फाइनल में अगर देखें तो सिर्फ तीन आएगा।
उत्कर्ष समझ में आ रहा है? जनरल वीडियो आ रहा बच्चा? हैप्पी लवर आर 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 है, कमाल का नाम है तुम्हारा तो भाई। ठीक है, तो ये फर्स्ट हो गया आपका पहला पार्ट का पहला हो गया। देखो बच्चा इक्वेशन यही दिया है, इसमें अलग अलग मान आपको रखने हैं। ये फर्स्ट मान था, इसी में सेकंड मान भी दिया गया है। अगर अगर आप स्क्रीन पर क्वेश्चन देखो या किताब में देखो NCERT, यक्स का मान माइनस वन भी दिया है, माइनस वन पर भी रख के देखो और फिर मुझे बताओ कितना आएगा। देखिए आप इस उम्मीद में मत रहो कि मेरा नाम नहीं ले रहे हैं। नाम तब लिया जाता है जब कोई अच्छा काम करता है और वो रेगुलर क्लास में आता है, कम से कम तीन दिन चार दिन। ये नहीं कि तुम एक दिन आ गए तो मैं तुम्हारा नाम बोलूंगा, नहीं, रोज आओ क्लास में, डेली डेली। चले ठीक है। देखो बेटा इसमें हर जगह माइनस वन रखना है, जहां जहां पर यक्स है आपको माइनस वन पुट करना है, ठीक है। तो ये फाइव इंटू यक्स की जगह पे माइनस वन और माइनस का ये चिन्ह लगा लो, फोर और यक्स का स्क्वायर है यानी माइनस वन का स्क्वायर और प्लस का थ्री। क्लियर? इनका मल्टीपल करोगे बाबू तो माइनस का पांच, देखो माइनस वन का होल स्क्वायर करोगे तो प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। माइनस वन का होल स्क्वायर करोगे तो बट्टा का हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा, और वन का इसमें मल्टीपल करोगे तो ये फोर का फोर ही रहेगा। नहीं समझ में आएगा बता देना कि मुझे नहीं आ रहा है। फिर ये प्लस का तीन ऐसे लिख दोगे। अब ध्यान रहे जो प्लस प्लस है वो जुड़ेगा, जो माइनस माइनस है वो घट जाएगा, तो करके देख लो। देखो माइनस माइनस आपस में जुड़ जाएंगे, माइनस पांच माइनस चार माइनस का नौ हो जाएगा, प्लस का तीन माइनस प्लस घटेगा तो छः आएगा। लेकिन ध्यान रहे जो चिन्ह बड़े वाले नंबर के पहले लगा है आंसर में वही चिन्ह लगेगा, यहाँ पे माइनस छः लगेगा। सभी को समझ में आया? लिख लो फटाफट, कोई दिक्कत है तो बताओ। और सभी बच्चे जितने भी जुड़े हैं सेशन को लाइक जरूर करें बाबू, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी है, मैंने दो तीन पार्ट करवा दिए। फटाफट सेशन को लाइक कर दें और दोस्तों में भी शेयर करना ना भूलें। चलिए अगला पार्ट इसमें से कौन कौन कर लेगा, बोलो यस। क्या आप इसका अगला भाग खुद से कर लोगे? बोलो हाँ या नहीं। हम्म, कर लोगे बाबू की नहीं? हाँ कर लोगे? देखो ठीक है, इधर साइड में समझो, एक मिनट, इधर मुझे थोड़ा कम कंफर्टेबल हो रहा है। आ, दिख तो रहा है ना, क्वेश्चन के नीचे कुछ नहीं छुपा है। तीसरा पार्ट।
तीसरा पार्ट देखो, यक्स का मान दो दिया है, क्या दिया है? दो। अब इस इक्वेशन में आपको यक्स का मान दो रखना है और आंसर मुझे बताना है। जल्दी रखो और बताओ। वैसे मैं कोई छोड़ नहीं रहा हूं, एक एक करवा रहा हूं जिससे कि किसी भी बच्चे को डाउट ना हो। मैं हर एक पार्ट करवा रहा हूं, ठीक है। सीलू, हम्म, कमेंट आ रहा है, ठीक है बेटा। चलें, Telegram channel सभी बच्चे ज्वाइन कर लें, डेली उसमें लिंक भेजी जाती है, फ्री क्लास होती है। चलो तो फाइव, अब देखना बेटा जहां जहां यक्स है वहां वहां आप दो रखोगे, क्या रखोगे? टू मान रखोगे, ठीक है। तो दो रख के देख लो एक बार हल करके। चलो यक्स की जगह पे दो रखोगे, ये दो हो गया, माइनस ये फोर का फोर ही रहेगा, यक्स का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर और प्लस तीन, फाइनल में ये दोनों टेन हो जाएगा, माइनस दो का स्क्वायर मतलब चार, और ये चार हो जाएगा जब ब्रैकेट वाला, और ये बाहर वाला चार दोनों गुणा होगा तो सोलह और प्लस तीन, प्लस प्लस जुड़ जाएगा बेटा, जोड़ के देख लो क्या होगा, जुड़ जाएगा ना, तो ये प्लस प्लस वाले जुड़ जाएंगे। इसके नीचे आंसर छिप जा रहा है क्या, फिगर हटानी पड़ेगी, नहीं आ जाएगा। ये प्लस प्लस जुड़ेगा तेरह हो जाएगा और माइनस का सोलह ऐसे लिख लेंगे। इसको इधर साइड में बढ़ा दिया हूं जिससे छुपे ना, घटाओगे माइनस का तीन आएगा, बस हो गया। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, यानी कंफ्यूजन नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड, ठीक है। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। सबका कमेंट देख रहा हूँ। मनीष राजपूत जी, मनीष गुड इवनिंग, ठीक हो ना, एकदम मस्त हो ना? हम्म, इसके अगले भाग में कितना आएगा, जब आप यक्स का मान तीन रख दो तो कितना आएगा, क्योंकि इसके आगे तो कुछ दिया ही नहीं है, इसके आगे तो कुछ दिया ही नहीं है, तीन रख दो तो कितना आएगा, बोलो कितना आएगा? हम्म, विपिन कुमार, अरविंद तिवारी, आगे बढ़ा जाए। हम्म, चलो सेकंड क्वेश्चन देखो बेटा सभी ध्यान से। खुशी, हाँ ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन सारे पार्ट हो गए, सेकंड देखो।
कह रहा निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक के लिए P of x, sorry P of zero, P of one और पी ऑफ टू ज्ञात कीजिए। इसका मतलब जान रहे हो, ये जो ऐसे लिखा जाता है ना बच्चा, यहाँ देखो थोड़ा सा, जो ऐसे लिखते हैं ना इसे क्या पढ़ते हैं, पी ऑफ जीरो, ठीक है। अगर ऐसे लिखा पी ऑफ यक्स, ऐसे लिखा पी ऑफ ए, ऐसे नहीं बोलोगे पी ब्रैकेट में ए, नहीं ऐसे नहीं बोलते हैं, ये ऐसे बोलोगे P of zero, P of one, P of two, P of A, P of B, जो भी लिखा रहेगा, ठीक है। आगे बढ़े, चले क्वेश्चन पे, मस्त है सब कुछ एकदम खटाखट। चलो तो मैं वीडियो को चला लेता हूँ इसमें फोन में, तब आगे बढ़ता हूँ, ठीक है भाई। एडवर्टाइजमेंट हम ही को सब दिखा देते हैं हमारा एडवर्टाइजमेंट। इसमें जैसे अभी तक आप एक मान रख रहे थे ना भैया बाबू, वैसे अब आपको इनके अलग अलग मान रखने हैं बारी बारी से, जो जो दिया गया, एक बार वन रखोगे, एक बार जीरो, एक बार टू। आइए सेकंड क्वेश्चन पे हम लोग एंट्री करते हैं। हमें प्रीव्यू नहीं दिख रहा था अब तक, तो हम थोड़ा डाउट में थे, अब दिखने लगा है। सेकंड क्वेश्चन स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, मुझे थोड़ा सा यहाँ पर आ, खाना पूर्ति करनी है बस। पहला पार्ट है P of y equal, P of y equal y का square minus y plus one. इसे क्या करना है बाबू, इसमें एक बार p का मान जीरो रखना है, एक बार वन रखना है, एक बार टू रखना है, इसमें तीन आंसर आएगा। सभी समझ रहे हो ना, कोई परेशानी किसी को नहीं ना, समझ रहे हो मेरी बात एकदम पूरा दिल से? चलो ठीक है भाई उत्कर्ष, आओ चलो पी ऑफ यहाँ लिखो जीरो पर, ऐसे लिख दो बस, तीन बार लिखना है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा बेटा पी ऑफ जीरो यहाँ पे इक्वल वाई की जगह पे जीरो का स्क्वायर माइनस वाई की जगह पे जीरो प्लस वन। ये जीरो का जीरो कुछ भी करोगे जीरो रहेगा, ये जीरो रहेगा प्लस वन, फाइनल में वन आएगा बस। यानी हमें पी ऑफ जीरो पर निकालना था तो पी ऑफ जीरो कितना आया, वन। ये एक आंसर हो गया। ठीक है बेटा रोहित, समझ में आ रहा है? हम्म, सबको समझ में आ रहा है?
अब देखो समझो, अगला ये इतना हो गया, इसे कहीं और भी कर सकते हो, नीचे कर लो पी ऑफ वन पर, ठीक है, नीचे। अब देखो जहां जहां पर y है वहां वहां पर क्या करोगे बेटा, वन रखोगे, y की जगह पर हर जगह वन रखोगे, ये वन प्लस वन, समझ रहे हो। यहाँ पे y था तो वन रखा, यहाँ पर y स्क्वायर था तो वन का स्क्वायर, यहाँ पर माइनस वाई था तो माइनस का वन, ये वन पहले से था तो इसे लिख दिया, वन का square one minus one plus one, one one जो प्लस में वो जुड़ जाएगा, तो बाबू ये जुड़ जाएगा तो दो हो जाएगा, माइनस वन बराबर वन, ये आंसर आएगा। यानी पहले पर भी वन आया, दूसरे पर भी वन आया। प्रतिमा साहू, सुषमा, सबको समझ में आ रहा है ना? किसी को कोई डाउट होगा तो बता देना कि मुझे नहीं आ रहा है, गड़बड़ हो रहा है कुछ। हाँ लिख लीजिए जल्दी से, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग। लिख लीजिए, किसी को कोई डाउट है तो बता दीजिए मुझे कि हाँ गड़बड़ हो रहा है, बताइए। हम्म चलो देखो बच्चा समझो, अब इनको ऊपर वाला मैं मिटाऊंगा, इसी तरह से तुम दो रख के भी देख लो, मैं बताऊंगा एक एक पॉइंट, मैं छोड़ कुछ नहीं रहा हूं। अभी बहुत टाइम है नाइन्थ का कोर्स खत्म करने के लिए, वैसे भी एक बार हो गया है, तो इसलिए मैं हर एक पार्ट का हर एक पॉइंट पॉइंट बता रहा हूं, कुछ छोड़ नहीं रहा हूं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम लोग बस सिर्फ छापे रहो, सीखो भी उससे कुछ। हाँ सीखो भी। चलो पी ऑफ टू निकालो, पी ऑफ टू पर, यानी अब दो रख दो जहां जहां क्या, जहां जहां पर y है वहां वहां पर दो रख दो बेटा, तो ये हो जाएगा P of two equal y का स्क्वायर यानी टू का स्क्वायर माइनस वाई, वाई यानी टू और प्लस वन, ठीक है। ये हो जाएगा four minus two plus one, plus plus जुड़ जाएगा बेटा, तो five minus two equal three, क्या आएगा, तीन आएगा। हैप्पी लवर बोल रहे हैं कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बच्चे क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, ठीक है। लिख लीजिए, एक बात बता दें बच्चों आपको, प्यारी सी सुन लीजिए, आपकी क्लास का एक नया बैच ये PVR study 3.0 पर चलने वाला है नाइन्थ के लिए। यूट्यूब पर आप PVR study 3.0 सर्च करना, ये नाइन टेंथ वालों के लिए स्पेशल चैनल है अलग से, जिस पर चौदह हजार बच्चे सिर्फ नाइन टेंथ वाले जुड़े हैं।
और जहां भी आप PVR Study इलाहाबाद पे देख रहे हो, ये सार्वजनिक चैनल है, इसमें साढ़े तीन लाख लोग जुड़े हैं, साढ़े तीन लाख। इसमें कई तरह के बच्चे हैं, डीएलएड वाले हैं, कंपटीशन वाले हैं, बेसिक वाले हैं, हाँ एलएलबी वाले भी हैं, कुछ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी वाले हैं जो लोकल के हैं, तो कई तरह के हैं, लेकिन इसमें नाइन टेंथ वाले हैं। इसको कॉपी में कहीं लिख लो, क्लास खत्म हो जाएगी, बाद में सर्च करके इसे सब्सक्राइब करना, ठीक है? ठीक है, कहीं लिख लो कॉपी में, PVR Study तीन पॉइंट जीरो चैनल। चलो चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड खत्म हो गया। सेकंड में क्या क्या था? सेकंड का केवल पहला का एक पार्ट खत्म हुआ है, अभी इसमें तीन पार्ट और है, ठीक है, तीन पार्ट और है बेटा, देखो समझो, तीन पार्ट और है। दूसरा पार्ट पे आओ, सेकंड पार्ट कह रहा है पी ब्रैकेट में T equal to plus T plus two T का स्क्वायर माइनस टी का क्यूब, ठीक है। इसमें भी वही करना है आपको, बारी बारी से एक बार जीरो रखना है, एक बार वन रखना है, एक बार टू रखना है, ठीक है, बारी बारी से। चलो ठीक है, चैनल सब्सक्राइब करके रखो, बाकी क्लास के बारे में इंक्वायरी के लिए नीचे नंबर चल रहा है, उन पर संपर्क करना, बताया जाएगा। लिखो बेटा, पी ऑफ जीरो पर, अब जहां जहां पर टी है वहां वहां पर जीरो रख दो, तो ये two plus zero plus two into zero का स्क्वायर माइनस जीरो का क्यूब, जहां जहां पर टी था वहां वहां पर जीरो रखा। हम्म ठीक है, ओके, चलो आओ, चलो अब तो ये हो जाएगा टू प्लस जीरो प्लस, ये जीरो का होल स्क्वायर मतलब जीरो हो जाएगा, जीरो का जीरो में गुणा करोगे जीरो हो जाएगा, ये माइनस का जीरो का क्यूब, ये सब जीरो ही हो जाएगा, ठीक है बेटा। हम्म इन सबको फाइनल करोगे तो दो आएगा लास्ट में। उत्कर्ष बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे, ठीक है। खुशी, खुशी का भी सही है, और किसी का एनीवन कोई? हम्म आगे बढ़ा जाए, ठीक है। सभी बच्चे फटाफट सेशन को लाइक करते रहें और अपना बात बताते रहें, नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बस बोल देना है। चलिए इसको मैं मिटाता हूँ।
ये जीरो पर हो गया। अब वन पर करेंगे एक बार, फिर टू पर करेंगे। सभी बच्चे ये बताओ कितने बच्चे कर लेंगे? अब मैं इसको छोड़ दूं, आगे बढ़ूं। हम्म, कितने लोग कह रहे हैं कि इसको छोड़ के आगे बढ़े? ये वन पर आप लोग कर लोगे? बोलो हाँ। टू पर कर लोगे? बोलो हाँ कर लेंगे। बोलो ना, बोलो, काहे शर्मा रहे हो इतना? हम्म, कर लोगे ना? आगे बढ़ा जाए फिर। हम्म, ठीक है, तो इसको आप लोग करना। आगे बात करते हैं हम लोग, थोड़ा समझने की कोशिश करना। हम्म, चलो आगे चलिए। ठीक है, तो इसी तरह से बच्चों सेकंड मान लीजिए हो गया इसका, दूसरे का, तीसरा वाला भी ऐसे कर लेना, चौथा भी ऐसे कर लेना। अ, चलो मैं बता देता हूँ तीसरा वाला, नहीं कुछ लोग कंफ्यूजन में रहेंगे। हाँ, मुझे एक एक एक्सरसाइज एक एक दिन में करवानी है तो बता ही देता हूँ। ठीक है, देखो बच्चा बता ही दे रहा हूँ, आया बहुत आसान, एकदम इजी है। चार ही क्वेश्चन है टोटल ना, टोटल चार क्वेश्चन है और मुझे लग रहा है ज़्यादा टाइम नहीं है। इसके सारे पार्ट आप लोग कर लेना, सारे पार्ट आप लोग कर लेना, ठीक है। हम्म, दूसरे पर बढ़ूं, क्वेश्चन छोड़ू ना ये। एक बार आपको जीरो मान रखना है, एक बार वन रखना है, एक बार दो रखना है, जैसे मैं अभी तक बताया ऐसे सब में कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक लास्ट वाला अंतिम वाला थोड़ा गड़बड़ लग रहा है, इसको देखो बता देता हूँ। X minus one x plus one. हम्म, इसमें क्या करोगे, पी ऑफ जीरो पर बेटा जहां जहां पर यक्स है वहां वहां पर आपको क्या करोगे, हम्म, वहां वहां जीरो रख दो। यक्स यक्स की जगह पे क्या करोगे, जीरो रख दो, तो ये हो जाएगा zero minus one, zero plus one, तो जीरो माइनस वन भाई इसको घटाओगे तो क्या आएगा बोलो, जीरो घटेगा क्या वन से? अगर उल्टा पुल्टा करके घटाओगे तो माइनस में आएगा ना। माइनस वन और प्लस वन कुल मिला के मल्टीपल करोगे तो वन ही तो आएगा। हम्म, करके देखो फिर मुझे बताना, ठीक है। तो माइनस वन आएगा ना, कर लो, ये minus one into plus one one आएगा बस, minus one sorry minus one आ रहा है ना।
हम्म? हाँ बहुत इजी चैप्टर है। देखो गुणा का चिन्ह लगा बीच में, याद रहे यहाँ पर, ये अगर मल्टीपल ना होता तब ज़ीरो आता। याद रहे मल्टीपल ना होता तब ज़ीरो आता, ये मल्टीपल में है बेटा, ठीक है तो ज़ीरो नहीं आएगा। क्यों? कर लोगे आप लोग? दूसरा का ये कौन सा था? चौथा पार्ट था। ज़ीरो ज़ीरो सब बता रहा भाई। क्यों ज़ीरो कैसे आएगा? इसमें क्वेश्चन में कुछ और है क्या? एक मिनट रुको, देखने दो। क्वेश्चन मुझे मिलाने दो कि वैसे है जैसे मैं लिखा हूँ कि कुछ और है। टू पॉइंट टू दूसरा का चौथा नंबर, ज़ीरो कहाँ से आएगा भाई? हाँ तुम लोग का दिमाग खराब है, वही क्वेश्चन है। माइनस वन आएगा, ठीक है। इस तरह से सारे कर लेना। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखो, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखो स्क्रीन पर। बच्चों इसको थोड़ा मैं बड़ा करके दिखाऊँगा साइड में, वैसे बहुत ज्यादा जगह लेगा ये। हम्म दिख रहा है सबको ना? हम्म दिख रहा है ना? कह रहा है सत्यापित कीजिए कि दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के क्या हैं, शून्यक हैं। सत्यापित कीजिए मतलब सिद्ध कीजिए, यानी प्रूव कीजिए। क्या आप लोग प्रूव कर सकते हैं? आप लोग प्रूव कर सकते हैं कि नहीं? चलिए बात करते हैं, हम बताते हैं, ठीक है। देखिए बच्चों, जो मान दिए गए हैं ना, इनको लेकर के हमें रखना है और रख करके सिद्ध करके दिखाना है कि ये इनके जो है वो संगत बहुपद के शून्यक हैं या नहीं है। अगर इनके संगत बहुपद के ये शून्यक होंगे, अगर होंगे तो क्या होगा जानते हो? जीरो आएगा। अगर नहीं होंगे तो जीरो नहीं आएगा। चलिए थर्ड नंबर का पहला पार्ट लिखिए, पी ऑफ एक्स इक्वल तीन x plus one. Question number तीसरा का पहला part, P of x equal तीन एक्स प्लस वन, यक्स बराबर माइनस वन अपान तीन, यक्स बराबर माइनस वन अपान तीन। चलो ये रख के हमें क्या करना, प्रूव करना है, ठीक है। समझो, देखो बच्चा करना क्या है समझो, इसमें जो मान दिया गया ना, दिया गया मान ये इसका शून्य को होगा अगर इसको रखने पर जीरो आएगा तो, अगर नहीं आया जीरो तो मतलब शून्य नहीं है। लिखो, दिया गया मान बहुपद का शून्यक होगा यदि यह मान रखने पर बहुपद शून्य हो जाए। लिख लो, दिया गया मान यक्स बराबर माइनस वन अपान थ्री इस बहुपद का शून्यक होगा यदि इस मान को रखने पर बहुपद का मान शून्य हो जाए। चलिए रखते हैं। अब यहाँ हम लिखेंगे p of minus one upon three, जहां पर यक्स है वहां माइनस वन अपान थ्री, ये ध्यान रहे, हाँ, प्लस वन। तो बेटा ये हो जाएगा थ्री इंटू, देखो ये तीन से तीन कट जाएगा, तो फाइनल में आपका माइनस का वन और प्लस का वन बराबर जीरो, जीरो आ गया ना, <clears throat> आ गया ना। तो आप नीचे लिख लीजिए, <clears throat> नीचे लिखिए, अतः यक्स बराबर minus one upon three, x बराबर माइनस वन अपान थ्री दिए गए बहुपद का शून्यक है। अतः दिया गया मान यक्स बराबर माइनस वन अपान थ्री दिए गए बहुपद का शून्यक है, सिद्ध हो गया। जीरो आ जाना चाहिए बस। पूजा समझ में आ रहा है? तुम बात ही करने आती हो ना तो तुम्हें ब्लॉक कर दिया जाएगा, ये आप अपने दिमाग में बसा लो। हाँ, सिर्फ पढ़ने वाले यहाँ आते हैं बस। सेकेंड पार्ट देखो, सेकेंड पार्ट देखो बच्चा, समझो। पी ऑफ यक्स इक्वल पांच x minus pi, P of x equal पांच यक्स माइनस पाई, इसमें यक्स का मान चार बटा पांच दिया बेटा, क्या दिया? चार बटा पांच। समझो और बताओ मुझे कैसे होगा। हम्म बताओ। जहां जहां पर यक्स है वहां वहां पर फोर अपन फाइव रखना है। अगर जीरो आ जाएगा तो कहेंगे कि दिया गया मान इस बहुपद का शून्यक है, और अगर जीरो नहीं आएगा तो कहेंगे नहीं है। मुझे नहीं लगता कि इसमें जीरो आएगा, इसमें जीरो नहीं आएगा। और रख के देखते हैं। तो P of four upon five, x की जगह पे फोर अपान फाइव रखोगे हर जगह बेटा, तो ये फोर अपान फाइव माइनस का पाई, फाइनल में पाई से पाई कट जाएगा, फोर माइनस पाई, यानी आप कह सकते हो जीरो नहीं आया ना, आप नीचे लिख सकते हो चूंकि दिया गया मान, चूंकि दिया गया मान उपरोक्त बहुपद में रखने पर बहुपद का मान शून्य नहीं आ रहा है, दिया गया मान उपरोक्त बहुपद में रखने पर बहुपद का मान शून्य नहीं आ रहा है।
अतः यक्स का ये मान दिए गए बहुपद का शून्यक नहीं है। यक्स का ये मान दिए गए बहुपद का शून्यक नहीं है। भाई कमडी मौज वाले आए हैं कि नहीं? हम्म, आए हैं तो मुंह खोलिए एक बार। पंकज तुम भी आए हो? अर्पित, चलिए सेकंड हो गया। थर्ड पार्ट देखिए बेटा, थर्ड पार्ट एक चीज और ध्यान देना, मैंने अभी एक बात बताया था थर्ड पार्ट के पहले, जो भी बच्चे नाइन टेंथ के हैं कहीं लिख के रख लो, ये PVR study 3.0 copy वॉपी में लिख लो, इसे लिख के रख लो, इसको यूट्यूब पे सर्च करना क्लास के बाद में। ये आप लोगों के लिए स्पेशल चैनल है जिसमें लगभग 12,000 बच्चे 13,000 लगभग जुड़े हैं, ठीक है, वो सिर्फ नाइन टेंथ वाले हैं। तो इस चैनल पर आपका एक नया बैच और फ्रेश बैच चलेगा आप ही लोगों के लिए अलग से, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज सूचना समाप्त हुई, क्वेश्चन पे आ जाओ। तीसरे का तीसरा पार्ट देखिए। अच्छा एक बात बताओ, अभी बताऊं कि कर लोगे? बताऊं कि कर लोगे आप लोग? थर्ड पार्ट भी देख लो, मुझे तो लग रहा है कि अब सारे बच्चे कर लेंगे। P of x equal x का स्क्वायर माइनस वन, यक्स बराबर वन और माइनस वन दो चीज रखना है। हाँ, यक्स बराबर क्या रखना है? वन और माइनस वन, ये रखने हैं। बोलो कर लोगे ना? हम्म, चलो ठीक है, देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। जहां जहां पर बेटा यक्स है वहां वहां पर एक बार वन रखना है, एक बार माइनस वन रखना है। हम्म, ठीक है, रखिए। तो पी ऑफ वन, जब वन रखोगे तो ऐसे करोगे, जहां पर यक्स है वहां वन हो जाएगा, फाइनल में one minus one equal zero. Zero आ रहा तो नीचे क्या लिखोगे? नीचे लिखोगे चूंकि दिया गया मान उपरोक्त बहुपद में रखने पर बहुपद का मान शून्य आ रहा है, अतः यह बहुपद का शून्यक है। या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि x इक्वल वन रखने पर दिए गए बहुपद का मान शून्य आ रहा है, अतः सिद्ध हुआ ये मान दिए गए बहुपद का शून्यक है। बस ऐसे कर लेना है। ऐसे आप वन की जगह पे माइनस वन भी रख लेना बाबू, ठीक है। इसी तरह आप एक बार माइनस वन भी रख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट नहीं इसमें, किसी को कोई परेशानी नहीं ना। तो ये थर्ड पार्ट था बेटा थर्ड क्वेश्चन का। अच्छा एक बात बताओ, स्क्रीन पर मैंने क्वेश्चन दिखाया है, क्या आपको वो क्वेश्चन जो साइड में दिखाया हूँ दिख रहा है सही कि नहीं? अगर नहीं दिख रहा बेटा कमेंट मत करो, मोबाइल ऐसे घुमा लो। बच्चे ऐसे करके पढ़ते हैं ना, ऐसे करके, ऐसे, तो मोबाइल ऐसे करके मत पढ़ो। अगर तुम्हें कम दिख रहा है, छोटा दिख रहा है, मोबाइल ऐसे कर लो, ऐसे घुमा लो, ऐसे पूरा स्क्रीन पर आ जाएगा ना, फुल, ये फुल स्क्रीन पे आ जाएगा तो बेहतर दिखेगा। ये घुमाओगे तो पूरे स्क्रीन पर आ जाएगा, ये ऐसे, ओके ठीक है। हाँ क्लास है, कुछ जरूरी है बताओ। चलें आगे फिर, सबको दिख रहा है मुझे लग रहा है। सर ये गलत है, साई राम नगर का गलत है बच्चा? हाँ का गड़बड़ लग रहा है? चलो फिर अगले पे बढ़े, अगले पे आओ। चलो तीसरा होएगा भैया, चौथा पे आ जाओ बाबू। चौथा कह रहा P of x equal x plus one x minus two, x plus one x minus two. X के दो मान है, माइनस वन और दो, ये इतने पर रख के इनको ट्राई करना है, ठीक है। हम्म चलिए एक एक मान पर रखेंगे। अगर जीरो आएगा तो लिखेंगे दिया गया मान बहुपद का शून्यक है, जीरो नहीं आएगा तो लिखेंगे शून्यक नहीं है, बस सिंपल सा। चलो नीचे लिखो पी ऑफ माइनस वन, पहले माइनस वन पर, तो ये ब्रैकेट में यक्स की जगह पे माइनस वन और प्लस का ये वन पहले से था वैसे लिख दिया, यक्स की जगह पर माइनस वन, तो बेटा ये माइनस प्लस जीरो हो गया, ये हो गया माइनस तीन क्योंकि जुड़ गया, फाइनल में माइनस तीन आया। ए चचा गलत है और जाइए, ये गलत है, का है? बीच में मल्टीपल का चिन्ह लगा है, जीरो में मल्टीपल होगा ये बर्बाद हो जाएगा, तो फाइनल में जीरो आएगा। नीचे लिखो दिया गया मान यक्स बराबर माइनस वन रखने पर, दिया गया मान यक्स बराबर माइनस वन रखने पर उपरोक्त बहुपद का मान शून्य आ रहा है, अतः यक्स बराबर माइनस वन दिए गए बहुपद का शून्यक है। इतना प्यार से बोलता हूँ, रुक रुक के लिखना चाहो तो लिख लो अगर अपनी जिंदगी अच्छे से चलानी है बाबू, ठीक है। अब नाइन्थ क्लास में पहुंचो और टेंथ में पहुंचोगे, पढ़े लिखे रहोगे अच्छे से, ईमानदारी से, मेहनत से, आगे चल के बहुत कुछ करोगे लाइफ में, बहुत बड़े बनोगे। और अगर बेकारी अभी से करना शुरू कर दिए नाइन्थ से ही ना, तो फिर आगे बहुत मुश्किल होगी जिंदगी। देख रहे हो नून तेल आटा का दाम कितना महंगा हो रहा है, आगे चल के तुम्हारे बीबी बच्चे क्या करेंगे? हाँ, अभी नहीं सोचते हो ना, इतने बड़े बड़े चिल्लू मिल्लू आएंगे, चार चार पाँच पाँच, क्या करेंगे, क्या खाएंगे वो लोग? तो पढ़ लिख लो इसलिए। राम साई नगर नाम तो आपका बहुत अच्छा है, लेकिन बाबू देखो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलते हैं ना, उसमें अगर तुम पाई का मान रख भी देते तब भी वो जीरो नहीं आता, तो रखने से कोई मतलब नहीं था। हम्म, इसी तरह से यक्स का मान आप दो रखोगे, एक बार दो रख के देख लो, दो रख के देख लो, करवा दूं, कर लोगे भैया? हम्म, चलो कर देता हूं मैं, काहे को आप लोग को मेहनत करनी पड़े। कक्षा दस का बहुत जल्दी चलेगा बेटा, इसी चैनल पे चलेगा, इसी टाइम चलेगा, बताएंगे हम आपको, कल ही से वैसे हो सकता चल जाए, ठीक है। नाइन्थ वालों का अलग शिफ्ट कर देंगे। लिखो पी ऑफ टू पर, यानी अब क्या करोगे, जहां जहां पर, अ, यक्स है वहां वहां पर टू रख दो, ठीक है, जहां पर यक्स है वहां वहां पर टू रख दो, तो ये आपका हो जाएगा P of two equal two plus one और टू माइनस टू बराबर थ्री इंटू जीरो बराबर जीरो आएगा, क्योंकि ये जब घटेगा तो जीरो हो जाएगा। अब लिखोगे यक्स बराबर जीरो रखने पर, यक्स बराबर जीरो रखने पर नहीं, यक्स बराबर दो रखने पर दिए गए बहुपद का मान, भाई दो रखा मैंने, जीरो नहीं रखा, सॉरी, यक्स का मान मैंने हर जगह यहाँ दो रखा है, देखो यहाँ इसकी जगह पे दो रखा, इसकी जगह पर दो रखा। यक्स का मान दो रखने पर दिए गए बहुपद का मान शून्य आ रहा है, अतः यक्स बराबर दो दिए गए बहुपद का शून्यक है। ठीक है बबुआ, ठीक है भैया ना, हम्म, लिख लो। जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता रात के नौ बजे से पढ़िए, रात के नौ बजे से।
मोनिका वैष्णव, आप PVR Study ऐप में जा करके ना सारा चैप्टर ज्वाइन कर लो। Monika ji PVR study app play store पे उपलब्ध है, बिल्कुल फ्री है, जाके डाउनलोड करिए, कोर्स को ज्वाइन करिए और पढ़िए। इस तरह से अगला पार्ट इसमें का आप लोग कर लोगे। देखो बहुत लेट करोगे तो मेरा ये चैप्टर खत्म नहीं होगा बेटा, ठीक है। क्वेश्चन थर्ड के सारे पार्ट इसी तरह कर लेना, मैं नहीं बताऊंगा। अगर कोई भाग किसी को नहीं आएगा तो कमेंट करना, बाद में बता देंगे, ठीक है। इसमें फोर क्वेश्चन है, मैं सब बता दूं एक एक। फोर नंबर में आ जाओ। फोर नंबर में आने के पहले एक चीज ध्यान से सुन लो बच्चों, अगर आप नाइन टेंथ में हो तो यूट्यूब पर PVR study 3.0 ये हमारा आपका अपना अलग चैनल है, इसे सर्च करके सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आप फ्री पढ़ सको। एक नया बैच एक अप्रैल के बाद इस पे आ रहा है, जिसकी सूचना हम आपको यहाँ पर दे देंगे, ठीक है। चलें, फोर नंबर में कह रहा है निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्य ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्य ज्ञात कीजिए। बहुपद का शून्य क्या है? देखो शून्य का आप अभी तक तो दिया गया था, अब आपको फाइंड करना है। इसका फर्स्ट पार्ट क्या है बेटा, देखो कहीं दिख रहा है क्या तुम्हें? पी ऑफ एक्स बराबर एक्स प्लस टू दिया है, आ, इन्होंने एक्स प्लस फाइव दिया है, इन्होंने लिखा ही नहीं पहला पार्ट, दूसरा को माइनस लिख दिया है, पहला पार्ट इनके ये कॉपी में क्वेश्चन में लिखा ही नहीं इन्होंने, टाइपिंग वालों गलती है। चलो ठीक है, पहला पार्ट है बेटा P of x equal x plus five, ये पहला पार्ट था, ठीक है। सेकंड पार्ट आपके क्वेश्चन पे स्क्रीन में है, पहला नहीं है, मैं लिख दिया हूँ। शून्य क्या होता जानते हो? हम्म देखो शून्य वो मान होता है जिसको रखने के बाद पूरा बहुपद क्या हो जाए, जीरो आ जाए। बहुपद का शून्य के लिए दिए गए बहुपद को शून्य के बराबर करके वेरिएबल का मान प्राप्त करते हैं, यही बहुपद का शून्यक होता है, ठीक है। लिख लो चाहे नीचे, बहुपद का शून्यक यानी जीरो, जीरो ऑफ पॉलिनोमियल यानी पॉलिनोमियल ऑफ जीरो, ओके। ज्ञात करने के लिए दिए गए बहुपद को जीरो के बराबर करके जो इसमें अज्ञात वेरिएबल है उसका मान प्राप्त करते हैं। देखो तो शून्य के लिए बेटा इनको जीरो कर देंगे, ठीक है, जीरो कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा P of zero equal zero plus five, sorry ये पी ऑफ एक्स आप ऐसे ही लिखोगे ना, ठीक है, अब समझो, यहाँ समझो, इसका मान तो हमने जीरो मान लिया है, हाँ ये माना गया है, तो इसकी जगह पे क्या था, एक्स प्लस पाँच था, हाँ, और इसकी जगह पे हमने क्या करा, जीरो मान रखा है, तो ये जीरो हो जाएगा, एक्स प्लस पाँच, तो ये पाँच इधर आएगा माइनस में हो जाएगा बराबर एक्स, एक्स बराबर माइनस पाँच, ये क्या है, इसका शून्यक है। इस तरीके से आप निकालोगे, याद रखना, ठीक है। यानी दिए गए जो बहुपद है उसका पहले जीरो के बराबर मान लोगे। राजू जी साइंस का क्लास चलेगा, जल्दी चलेगा, थोड़ा इंतजार कर लीजिए, बीस अप्रैल के बाद चलेगा अगर साइंस चलेगा तो। समझ में आया कि नहीं? देखो बेटा, शून्यक यानी जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उनको जीरो निकालते हैं, बोलते हैं, शून्यक नहीं बोलते हैं, बोलते हैं find the zero of this polynomial. पहले आपको मानना है, लेट्स करना है, let's p of x equal zero. जब आप इसे जीरो मान लोगे तो भाई ये इतना बराबर इतना दिया था, हमने क्या किया, इसकी जगह पे जीरो रख दिया, इसकी जगह पे जीरो रख दिया, जीरो हो गया। अब इसको इधर का उधर कर लेंगे, जीरो हो गया, बस। समझ में आ रहा सबको ना? किसी को कोई डाउट है तो बताओ। बच्चों चालीस मिनट की क्लास होती है, लगभग हो चुकी है, तो आज का क्लास यहीं पर एंड करेंगे। अगर कोई डाउट है तो बताना, इसके सारे पार्ट आप लोग कर लेना। सेकेंड वाला माइनस वाला ऐसे कर लेना। मैं थर्ड वाले पर एक और बता देता हूँ, बाकी मुझे लग रहा है ये एक्सरसाइज आज खत्म हो जाना चाहिए। इसके भी जीरो फाइंड करने बेटा, ठीक है। ये बराबर पी ऑफ एक्स है, मैंने उल्टा लिखा है, पहले ये लिखा फिर ये लिखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आगे पीछे लिख लो, ठीक है भैया। चलो तो आप लिखोगे जीरो के लिए क्या लिखोगे, माना p of x equal zero, तो इसको जीरो के बराबर जब मान लोगे बेटा तो क्या हो जाएगा, ये two x plus five equal zero, क्योंकि हमने इसको इधर लिखा था तो इसकी जगह पे जीरो रख दिया। यक्स का मान निकालोगे माइनस पाँच बटा दो, माइनस फाइव अपान टू क्या है, इसका जीरो है, ठीक है। सबको समझ में आया, तीसरा पार्ट है, कोई डाउट है तो बता देना। बच्चों आज का क्लास यहीं पे एंड होगा, आपका ये एक्सरसाइज 2.2 पूरा खत्म हो गया। इसके जो बचे हुए दो तीन पार्ट और भी इनको आप लोग खुद से ऐसे कर लेना, नहीं आएगा तो बताना, बता देंगे। अगर आप लोग हमारी प्रीमियम क्लास लेना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे डाउट वगैरह पूछना चाहते हैं, तो आप शुल्क जमा करके भी क्लास ले सकते हैं, अच्छी तरीके से आपको स्पेशली अलग से पढ़ाया जाएगा। उसके लिए आप नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, जिसमें आपको पूरे साल भर के लिए कक्षा नौ की गणित के लिए मात्र पाँच सौ रुपये और कक्षा दस की गणित के लिए मात्र सात सौ रुपये देना होगा, अगर आप चाहें तब। बाकी यूट्यूब पर हम रोज फ्री पढ़ाते हैं, इसमें कुछ नहीं लगता है, ठीक है। विचार कर लेना, अगर लेना होगा नीचे नंबरों पे फोन कर लेना, ज्वाइन कर लेना, आपको ज्वाइन करवा दिया जाएगा। बाकी फ्री पढ़ना है तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके रखो, कुछ नहीं लगेगा, पढ़ते रहो।
लेकिन इसमें डाउट वगैरह अलग से नहीं बताया जाता, क्लास में ही सब कुछ होता है, उसमें आपको व्हाट्सएप पे भी सुविधा मिलेगी अलग से। तो बच्चों चलते चलते आपको एक बात बता दें, आप सभी साथी PVR Study का Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए बाबू, जिससे कि आपको रोज की क्लास का लिंक मिल सके। तो मैं आपको स्पेशली जो चैनल है जिसमें सारी प्रकार की लिंक भेजी जाती है उसका लिंक अभी कमेंट में दे दे रहा हूँ, आधा मिनट रुक जाओ। सभी बच्चे जिनके पास टेलीग्राम ऐप नहीं है बेटा डाउनलोड करके ज्वाइन कर लो, लेकिन ज़रूर, क्योंकि टेलीग्राम पे जितनी क्लास चलती है सब नोटिफिकेशन दिया जाता है, सारी बात बताई जाती है। देखो कमेंट में लिंक जा रही ना, ये BASIC MATH by rajkumarsir नाम से ना, इस पर क्लिक करके जाके फटाफट सभी बच्चे ज्वाइन कर लो जो फ्री पढ़ना चाहते हैं। इसमें बिल्कुल फ्री है, कुछ नहीं लगता है, जाके ज्वाइन कर लो। अरविंद तिवारी, क्लास के बारे में किसी को कुछ कहना है? और किसी को, किसी को क्लास के बारे में कुछ कहना है? मोनिका बताओ कुछ कहना है? अनुपम, उत्कर्ष, वेद प्रकाश, पूजा, सुधांशु, सीलूपाल, विपिन, दीपू, आशीष, मोहित ठाकुर, नहीं कहना ना तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना बेटा। टेलीग्राम जो नहीं जानते बता दूं, व्हाट्सएप की तरह एक चैटिंग मैसेंजर एप्लीकेशन है। जैसे व्हाट्सएप में आप चैटिंग करते हो, बातचीत करते हो, वैसे व्हाट्सएप की तरह टेलीग्राम भी है। टेलीग्राम इसलिए ज्वाइन करवाते हैं क्योंकि टेलीग्राम में कोई भी लड़का लड़की एक दूसरे का नंबर नहीं पाता है जो चैनल ज्वाइन करता है, ठीक है ना, उसे मैसेज कर सके। व्हाट्सएप में क्या है, बच्चे एक दूसरे का नंबर लेकर के आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, गार्जियन अलग परेशान होते हैं। व्हाट्सएप में सिर्फ दो सौ छप्पन बच्चे जुड़ सकते हैं एक ग्रुप में। टेलीग्राम में हम दो लाख से अधिक बच्चे जोड़ सकते हैं। तो हमारे यहाँ बच्चे लाखों में हैं, सैकड़ों में नहीं हैं, तो इसलिए हम टेलीग्राम यूज करते हैं। फाइव पॉइंट वन गेमिंग बाबू, ये हिंदी मीडियम क्लास ही है, ये क्लास हिंदी मीडियम ही है, हिंदी इंग्लिश दोनों में बोलते हैं ना इसको। ये Hindi medium UP board, Bihar board, MP board सबके लिए है, NCERT बुक, समझ पाए ना? तो बंद करें फिर।